आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल बिल्कुल सही पढ़ा आपने। E-INVOICING की पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। E-INVOICING क्या है, किसके ऊपर एप्लीकेबल है, अगर आपने उसे फॉलो नहीं करा तो क्या नुकसान आपको हो सकता है, एज ए रिसिपिएंट आपको क्या बातें ध्यान में रखनी है, इस वीडियो के अंत तक आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन आप लोगों का ये होगा कि सर ये E-INVOICING Applicable है किस पे? तो मैं आपको बता दूं 10 नवंबर 2020 को नोटिफिकेशन आई, नोटिफिकेशन नंबर 88। उसने क्या कहा कि भैया जिस भी व्यक्ति की टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर होगी उस व्यक्ति के ऊपर E-INVOICING Applicable हो जाएगा। सर ये तो फिगर पहले 500 करोड़ थी, भैया ये जो 500 करोड़ थी वो नोटिफिकेशन नंबर 61 से थी, लेकिन नोटिफिकेशन नंबर 88 ने उस नोटिफिकेशन को अमेंड करा और 500 करोड़ के टर्नओवर को 100 करोड़ कर दिया। तो अब आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि अगर आपकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है तो आपके ऊपर E-INVOICING Applicable हो जाएगी। सर कुछ लोग तो कह रहे हैं 5 करोड़ पे भी हो जाएगी, कुछ लोग तो कह रहे हैं 50 करोड़ पे भी हो जाएगी। भैया जो बातें हो रही है ना 5 करोड़ की, 50 करोड़ की, इसकी अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है। गवर्नमेंट ने ये प्रपोजल रखा है कि हम 1 अप्रैल से ऐसा कर देंगे, लेकिन अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है। अभी तक के लिए जो लिमिट है वो ये है कि अगर आपकी प्रीवियस ईयर में टर्नओवर 100 करोड़ है तो आपके ऊपर E-INVOICING Applicable हो जाएगी। लेकिन यहां पर यह बात आपको ध्यान रखनी है, यहां पर प्रीवियस ईयर को इन्होंने कैसे डिफाइन किया कि अगर आपकी फाइनेंशियल ईयर 17-18 में या फाइनेंशियल ईयर 18-19 में या फाइनेंशियल ईयर 19-20 में, इनमें से किसी भी ईयर में अगर आपकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है तो आपके ऊपर E-INVOICING Applicable हो जाएगी। यहां पर यह नहीं देखना कि अगर आप 20-21 में हो तो सिर्फ आपको टर्नओवर 19-20 की देखनी है। जब से GST लागू हुआ है अगर उसके बाद से आपकी किसी भी साल में टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर हो गई तो आपके ऊपर E-INVOICING Applicable हो जाएगी। ये हमने अपने मार्च के एडिशन में, जो कि हमारा 2 या 3 दिन में रिलीज होने वाला है, उसमें आपको विद एग्जाम्पल समझाया है। अब अगला क्वेश्चन आपका ये होगा कि सर मेरी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, मेरी प्रोप्राइटरशिप कंपनी है, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं E-INVOICING से अपने इनवॉइसेस काटूं, क्या मैं कर सकता हूं, लेकिन मेरी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर नहीं है। भैया ये बात ध्यान रखो कि क्या E-INVOICING वॉलेंट्री है, क्या हम अपनी इच्छा से कर सकते हैं? नहीं भैया, अभी गवर्नमेंट ने मना किया है कि भाई जिसकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है वही E-INVOICING का ऑप्शन ले सकता है, ऑप्शनल में आप जाकर E-INVOICING नहीं ले सकते। मतलब कि अगर आपकी टर्नओवर 1 करोड़ रुपए है और आप चाहो E-INVOICING कर दूं तो पोर्टल पे जाकर आप नहीं कर सकते, और अगर आप ऐसा करते हो तो हो सकता है कल को आपको नोटिस आ जाए। क्या नोटिस आ जाए कि भैया तुमने E-INVOICING लिया है और E-INVOICING वही व्यक्ति ले सकता है जिसकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है, और आपने GST में टर्नओवर दिखाई है 1 करोड़, तो आपको 99 करोड़ के लिए आपको नोटिस आ सकता है। तो भैया ऐसे खतरों से ना खेलें। अगर आपकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर नहीं है तो E-INVOICING को सिलेक्ट ना करें, पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन E-INVOICING के लिए ना करें। अब आपका अगला क्वेश्चन क्या होगा कि सर क्या सबके ऊपर E-INVOICING Applicable है या कुछ लोगों को एग्जेम्प्ट भी करा हुआ है? हाँ जी, E-INVOICING के लिए कुछ लोगों को एग्जेम्प्ट किया हुआ है। किन लोगों को एग्जेम्प्ट किया हुआ है? जैसे भैया ये मल्टीप्लेक्स सिनेमा हॉल होते हैं, इन्हें एग्जेम्प्ट किया हुआ है। भाई कोई व्यक्ति मूवी देखने जा रहा है उसे E-INVOICING इशू थोड़ी करेंगे। और यहाँ पर आप देखो एनबीएफसी है, इंश्योरर है, तो कुछ लिस्ट है जिन लोगों को गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट किया हुआ है कि तुम्हारे ऊपर E-INVOICING Applicable नहीं होगी। और आज की डेट में आपको यह ध्यान में रखना है, E-INVOICING सिर्फ बी टू बी के केस में एप्लीकेबल है, बी टू सी के केस में एप्लीकेबल नहीं है। अगर आप एक्सपोर्ट भी करते हो तो उस केस में भी E-INVOICING Applicable है। अब यहां पर एक व्यक्ति है, ठीक है ना, कि उसने E-INVOICING नहीं करी, E-INVOICING ना करके नॉर्मल इनवॉइस दे दिया। अब भैया क्या होगा? तो भैया ये बात ध्यान में रखो, एज पर रूल 48(5, रूल 48(5 ये कहता है कि अगर आपके ऊपर E-INVOICING Applicable थी और आपने E-INVOICING नहीं दिया तो इस केस में क्या होगा, हम ये मान लेंगे कि तुमने इनवॉइस ही इशू नहीं करा। और भैया अगर तुमने इनवॉइस इशू नहीं करा तो आपको सेक्शन 122 के अंदर पेनल्टी लग जाएगी। पेनल्टी किस बात की लग जाएगी? ये मान लिया जाएगा कि आपने जो गुड्स की सप्लाई करी है, जो आपने सर्विस की सप्लाई करी है, इनवॉइस इशू नहीं करा, विदाउट इशू ऑफ इनवॉइस आपने सप्लाई कर दी, तो सेक्शन 122 की हैवी पेनल्टी लग जाएगी। तो जिन लोगों के ऊपर E-INVOICING Applicable है, E-INVOICING Applicable है, वो सिर्फ E-INVOICING इशू करे, नॉर्मल इनवॉइस इशू ना करे। सर कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास कस्टमर आ जाता है, अब हमारे को E-INVOICING उसे देना है लेकिन साइट काम नहीं करती या हमारा अकाउंटेंट बना नहीं पाता, तो हम उस टाइम पर उसे नॉर्मल इनवॉइस दे देते हैं। तो क्या ये सही है? भैया देखो इस बात को समझो, आज मान लो 1 मार्च है, 1 मार्च को आपने किसी को सप्लाई करा और नॉर्मल इनवॉइस दे दिया, लेकिन आपको E-INVOICE देना था। तो आपको इस वाले केस में करना क्या है कि आज आपका अकाउंटेंट छुट्टी पर है या E-INVOICING नहीं बनना, तो आप E-INVOICING को कल बना दो, 1 मार्च की जगह 2 मार्च को बना दो, लेकिन गुड्स की सप्लाई विदाउट E-INVOICING ना करें, क्योंकि अगर आपने विदाउट E-INVOICING गुड्स की सप्लाई करी तो ये मान लिया जाएगा कि भैया इस केस में E-INVOICING इशू नहीं था या कोई सा भी इनवॉइस इशू नहीं था, क्योंकि रूल 48(5 में ये बात क्लियरली लिखी है। तो सर क्या इस केस में हमने नॉर्मल इनवॉइस बनाया 1 मार्च को और E-INVOICING बनाया 2 मार्च को, क्या हम ऐसा कर सकते हैं? हाँ भैया, आप ऐसा कर सकते हो कि आप E-INVOICING बाद में बना सकते हो, लेकिन इस केस में यह होगा कि जो एज पर सेक्शन 31 आपको इनवॉइसिंग इशू करनी थी वो 2 मार्च से ही एप्लीकेबल मानी जाएगी, 1 मार्च से नहीं मानी जाएगी। और सर अगर ऐसा हुआ कि 1 मार्च को माल बेचा और हमने जो है E-INVOICING करी 1 अप्रैल को, एक महीने बाद, इस केस में क्या होगा भैया? पहली बात आप ये समझो कि अगर आपने एक महीने बाद E-INVOICING करी तो पोर्टल तो मना नहीं करेगा, पोर्टल तो E-INVOICING कर देगा, लेकिन जो सामने वाले व्यक्ति को आईटीसी है, आईटीसी के लिए वो एलिजिबल 1 मार्च को नहीं होगा, वो आईटीसी के लिए एलिजिबल कब होगा? 1 अप्रैल को। तो यहां पर अगर आप किसी ऐसी कंपनी से माल परचेज कर रहे हो जिसकी टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है, तो आप ये बात ध्यान में रखें, परचेजर भी ये बात ध्यान में रखे कि जब वो कोई गुड्स या सर्विस ले तो उससे कह दे कि भैया हम तो आपसे E-INVOICING लेंगे, नॉर्मल इनवॉइस नहीं लेंगे, क्योंकि उस नॉर्मल इनवॉइस के बेसिस पर आपको शायद आईटीसी ना मिले, क्योंकि ये मान लिया जाएगा कि नॉर्मल इनवॉइस कोई इनवॉइस इशू नहीं करा आपके सप्लायर ने। तो सर एज ए रिसिपिएंट हम ये कैसे जानेंगे कि भाई सामने वाले की टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है? भैया गवर्नमेंट ने अभी तक इसका कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन अगर आपको पता लग जाता है कि इस वाली पार्टी से, मान लो मिस्टर एक्स है, इस वाली पार्टी से पहले मेरे पास E-INVOICING आया था लेकिन अब ये नॉर्मल इनवॉइस दे रहा है, तो उसे मना कर देना, उसे कह देना भैया हम तो E-INVOICING लेंगे, नहीं तो हमारे आईटीसी में कोई दिक्कत आ जाएगी। अब यहां पर एक समस्या और आ जाती है कि कुछ लोगों ने क्या करा कि भाई जब अकाउंटेंट छुट्टी पर था तो E-INVOICING इशू नहीं करी, नॉर्मल इनवॉइस इशू कर दिया और उसी के साथ में ई वे बिल बनाकर माल भेज दिया। अब क्या होगा सर, क्या इस नॉर्मल इनवॉइस को GSTR-1 में डालें? क्या इस नॉर्मल इनवॉइस के बेस पर सामने वाला आईटीसी ले लेगा? मेरा मानना है बिल्कुल नहीं ले पाएगा। तो आपने जो ये नॉर्मल इनवॉइस इशू करे हैं इन सबके दोबारा से E-INVOICING बनाओ, और E-INVOICING बनाने के बाद, E-INVOICING बनाने के बाद आप क्या करो, उसे GSTR-1 में डालो जिससे सामने वाला आईटीसी ले ले। ऐसे ना आपके बहुत सारे सवाल होंगे, लेकिन यूट्यूब पर हम सारे सवालों के जवाब नहीं दे सकते, इसलिए हमने क्या करा है, जो हमारे पेन ड्राइव मेंबर है पूरे इंडिया में, हमने सबको E-INVOICING की रिकॉर्डिंग दे दी है 1 घंटे की पूरी। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि आपको वो रिकॉर्डिंग कैसी लगी। अगर आप भी हमारी पेन ड्राइव लेना चाहते हैं या गूगल ड्राइव लेना चाहते हैं तो हमारे ये नंबर है, इस नंबर पर व्हाट्सअप करके कॉल करके आप ले सकते हैं। और जो व्यक्ति दिल्ली एनसीआर से है उसके लिए खुशखबरी बता दूं भैया, 7 मार्च से हमारा, इस संडे से हमारा बैच शुरू हो रहा है फेस टू फेस दिल्ली में। हाँ जी, यहाँ पर दिल्ली में जो है सीटें कम है क्योंकि कोरोना की वजह से, लेकिन जितनी भी सीटें हैं आप face to face batch join कर सकते हो। पेन ड्राइव वालों टेंशन मत लो, जो भी इस बैच की रिकॉर्डिंग होगी हम ये कोशिश करेंगे जो कंटेंट नया है सबकी रिकॉर्डिंग आपको वाया मेल हम आपको दे दें। तो जिन लोगों की पेन ड्राइव एक्सपायर हो चुकी है वो अपनी पेन ड्राइव भी रिन्यूअल करा ले। सर मैगजीन का क्या स्टेटस है? भैया मैगजीन तो बन गई, बस अब ये फाइनल होने वाली है। तीन चार तारीख में आपको वाया मेल आ जाएगी और दस तारीख से पहले पहले हम आपको कोरियर कर देंगे। तो अगर आपको हमारी मैगजीन लेनी है, आपको हमारी पेन ड्राइव लेनी है या आपको मेंबरशिप लेनी है तो इन नंबर पर बात करके आप ले सकते हैं। और सर नाइन और नाइन सी का क्या है भैया, डेट बढ़ गई नाइन नाइन सी की, इकतीस मार्च हो गई है डेट। तो अगर आपको special pen drive nine nine C की लेनी है तो वो भी परचेज कर सकते हैं। और ऐप आपने हमारा डाउनलोड कर ही लिया होगा गूगल प्ले स्टोर से KJ Classes के नाम से, वहां पर हमने छोटे छोटे कोर्स बनाकर आपके लिए रखे हैं, अगर आप वो लेना चाहें तो ले सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.